Hello everyone, मैं रजनीश और मैं आज आप लोगों को बताऊंगो कि कैसे आप लोग इन पेज बना सकते हैं Ajax technology का इस्तिमाल करके और Ajax का जो advantages हैं, जो Ajax के फाइदे हैं उसको आप यहाँ पर समझ सकते हैं मैं यहाँ पर Ajax के बारे में आप लोग को नहीं पढ़ाने जा रहा हूँ मैं यहाँ पर Ajax की कुछ features हैं जिनका इस्तिमाल करके मैं एक login page बनाऊंगा और इस किस तरीके से इसको हम database के संग connect करेंगे यह सारी चीज़ें मैं समझाने बाला हूँ इस lecture में एंट तर वीडियो देखेगा तभी आप उस चीज़ें अच्छे से समझने आएंगे clear तो आप यहाँ पर एक page देख रहे होंगे यह login page है simple सा एक login page और यहाँ पर एक database है dummy 2 और उसके अंदर एक table है login table यहाँ पर दो column है user id and password और एक record इसके अंदर insert है तो अब मैं यहाँ पर इसके रिफ्रेश कर दे रहा हूँ ठीक है अब मैं यहाँ पर suppose कर लिजे कोई भी एक मैं id डालता हूँ कोई गलत wrong id डालता हूँ और मैं यहाँ पर password भी कुछ इस तल से डाल दे रहा हूँ तो जैसे मैंने देखिए login बटन पर click किया तो errors in login credentials यहाँ पर output आ रहा है ठीक है तो यह response आ रहा है server से कि आपकी id और password गलत है तो यहाँ पर जब server से response आया तो मेरा पूरा page जो है वो reload नहीं हुआ यह फाइदा होता है Ajax का इसलिए compare to without Ajax जो form होते हैं उनका speed और Ajax वाले जो form होते हैं उनका speed तो उनका difference होता है Ajax ज्यादा fast काम करता है और ज्यादा interactive होता है यादि कि हो सकते हैं आपकी बहुत ज्यादा user friendly होता है क्योंकि पूरा page reload नहीं हो रहा है ठीक है तो अब यहाँ पर मैं अब एक another page.php और यहाँ पर जो भी user का ID था वो यहाँ पर display अब मैं यहाँ पर back में जाओंगा तो भी मैं वहीं पर वापस redirect करूंगा तो यह भी मैं आपको बता दूंगा कैसे करना है बहुत ही simple सा मैं इसमें code इस्तिमाल किया था कि beginners जो struggle करते हैं इसमें उनका concept clear हो और उस further आप इसको enhance कर सकते हैं अपने हिसां से clear तो सबसे पहला काम हम एक हम जो use कर रहे हैं वो मेरा देखिए WAMP server है यहाँ पर मैं WAMP server के इस्तेमाल कर रहा हूं अगर आपके पास WAMP है नहीं है तो अगर है तो XAMP में भी आप काम कर सकते हैं तो WAMP में काम करने का जो तरीका वो यह है कि आपको simply यहाँ पर जाना है और WAMP 64 के अंदर www के अंदर मैं यहाँ पर एक folder create करूँगा और इस folder का नाम मैं दे रहा हूं दे देता हूं Ajax login और इसे मैं Visual Studio Code के help से open करूँगा open with code अचा अब यहाँ पर मुझे क्या करना है एक design create करना है ठीक है तो मैं यहाँ पर लिख दूँगा login.php और login.php में देखिए ना मुझे design पुरा create करना पड़ेगा तो मैं एक simple design के साथ भी चल सकता हूं basic design और मैं जो मैंना भी design आपको यहां से निकाल के देता हूं ठीक है मैं यहाँ पर design वाला पार्ट रखूँगा बाकी समय वापस से लिखूँगा तो जैसे कि फिलाल मैं यह सब को delete कर देता हूं मैं लिखूँगा तो समझा पाऊंगा अच्छे से आप लोगों को कि कैसी चीजे run करें यह script का code है मैं पूरा यहां से delete कर दे रहा हूं और design वाले पार्ट को बनाने में क्या है कि time लगेगा ज्यादा तो अब मैं इसे run कर रहा हूंगा तो run कराने के लिए मुझे क्या करना होगा यहां पर simply मैं यहां पर जाओंगा localhost मेरा port number है 8282 आपका 8080 हो सकता है तो यहां पर मुझे करना क्या है ajax login यह login.php यहां पर हम click कर रहा है तो यह page खुल गया ठीक है फिलाल अभी यहां पर कुछ होगा नहीं अगर मैं इस पर click क करूंगा nothing will happen क्योंकि मैंने जो code था सब delete कर दिया है तो यह मेरा code है design part है इसमें आप देखकर इसको बिल्कुल confuse मत होगा मैं इसमें सारी चीज़े आपको समझा दूगा design वाला पार्ट नहीं design वाला पार्ट तो एक basic सा चीज है आप उसे हराम सा समझ सकते हैं तो दिखिए ध्यान दिजे जो important चीज़े वो यह है यहाँ पर मेरा देखिए एक text box है एक password है और एक button है उसका नाम क्या है submit ठीक है बाकि यह जो मेरा text box है उसका ID है user ID and password क्या है ID क्या है password मतलब मैंने text का ID रखा user ID और password का ID मैंने रखा है password name का मुझे यहाँ पर कोई जरुरत नहीं पड इसकी ID क्या देखी है message यह blank रखा है मैंने क्यों क्योंकि सारा message हम इसी के अंदर drop करेंगे ठीक है तो यह कैसे हो रहा है सबसे पहला चीज हमें क्या करना होगा script लिखना पड़ेगा head के अंदर जाके हमें script लिखेगा मैं आशा करता हूँ कि आप लोग को यह design वाला part बनान का line क्या लिखूँगा मैं window window.onload window.onload का मतलब क्या होता है कि जब आपका document पुरा ready रहेगा तब यह onload के अंदर देखे मैं एक function एक नाम लिख रहा हूँ manage यह कुछ भी लिख सकते है manage form ठीक है तो यह manage form basically है क्या यह एक function है function हम लोग JavaScript में इस तरह से initialize कर सकते है function का नाम हम इस तरह से लिख सकते हैं और यहाँ पर मैं उस function को अब define कर रहा हूँ manage form simple ओके तो यह manage form कब run करेगा जब मेरा जो जब मेरा document पुरा load हो जाएगा तो यह function अपने आप call हो जाएगा और जब यह function call होगा ठीक है तो क्या होगा इसके अगदर कुछ code लिखना होगा मुझे तो मैं क्या चाहता हूँ कि जब मैं इस submit button पे click करूँ तो कुछ activity हो जब मैं submit button पे click करूँ तो कुछ activity हो तो इसक सकते हैं बट यह recommended तरीका नहीं है कि आप यहाँ पर on click के इसके अंदर कोई function डाल दीजिए हां और अपना coding कर देजिए ठीक है function login define कर दीजिए और हो जाएगा लेकिन हम लोग ऐसे नहीं करेंगे it is not a good way of doing this thing हम लोग यहाँ पर simply क्या करेंगे सबसे पहला का reference लेंगे किसक कर रहे हैं हम मेरा जो document है उसके अंदर एक ID है वो ID है BTN हम उसका reference हमें चाहिए I need that reference तो मैंने यहाँ डाल दिया BTN ठीक है मुझे button का reference जो submit button है उसका reference मुझे मिल गया और वो किसमे store है इसके अंदर store है ठीक है अब मैं क्या करूंगा इस button reference का इस्तिमाल करके sorry इस button reference का इस् event listener ठीक है event listener से मैं यह कहूंगा कि अगर click type का कोई भी event होगा click type का अगर कोई भी event होगा तो आप मेरे इस function को run करा देना ठीक है मैं यहाँ आपर add event listener से यह कह रहा हूं कि अगर click type का कोई भी event होगा तो मेरे इस function को आप run करा देना ठीक है तो इसे बोलते है event और इसे बोलते है event handler तो इन असान भासा में आप यह कह सकते हैं कि add event listener दो तरह का value लेता है एक है event और दूसरा event listener और यह button reference से इसलिए मैंने attach किया ताकि button ref जो है वो इस submit button को refer कर रहा है तो मैं चाहता हूँ जब इस पर click हो तभी यह function run करें ओके तो अब मैं यहाँ पर कुछ code लिखोंगा यहाँ पर देखिए मुझे अब Ajax का जो concept है मैं यहाँ पर implement करने जाह रहा हूँ तो मैं simply object create करूँगा और वो object जो होगा मैं उसका नाम अभी लिखने से पहले मैं यहाँ पर लखे लिख रहा हूँ वैर XML object तो यह हम आप कुछ भी दे सकते हैं तो मैं यहाँ पर XML लिख रहा हूँ और यहाँ पर होगा XML HTTP request यह क्या है यह आपका एक class है और यह जो है यह constructor है तो basically यहाँ पर हो क्या रहा है कि एक object create हो रहा है किस type का object XML HTTP request object हम लोग यहाँ पर create कर लें object creation of class ठीक है तो basically यहाँ पर हम एक object मिला और उसका reference कहाँ पर चलागा XML object के अंदर तो आप लोग को पता ही होगा Java पढ़ा होगा अपने अगर C++ पढ़ा होगा तो एक object के अंदर में variables होता है जिनको लोग data members बोलते है उसी तरह से यहाँ पर XML object जो है वो भी उसके भी कुछ data members है तो कुछ selective data members के में नाम बता रहा हूँ और कुछ methods के भी नाम बता रहा हूँ तो सबसे पहला जो है वो है आपका XML object.open तो याद रखिएगा आपको दो method का ज़रुरत पढ़ेगा ठीक है एक है आपका open ठीक है और एक है आपका send एक open है और एक है send यह दो method का ज़रुरत पढ़ेगा तो यह open method क्या करता है open method आपके इस object को initialize करता है ठीक है उसके अंदर कुछ information load करता है क्योंकि एक object create हो गया तो उसको हमको कुछ बताना भी तो पड़ेगा तो मैंने कहा XML object को कि आप इस type का request send करिए server में मतलब इस type का request मुझे send करना है मैं अभी बोल नहीं रहा हूं उसको send करने के लिए मैं सिब initialize कर रहा हूं कि मुझे get type का request send करना है और दूसरा parameter जो होता है वह होता है कि server में आपको किस चीज को target करना किस file को target करना ती check login, अब यह check login करके मेरे पास तो कोई file नहीं है, तो मैं यहाँ पर एक file create कर देता हूँ, check login.php, file create होगी मेरी, अब देखिए, यह जो check login.php है, हम अपना यही पर सारा database connectivity का program लिखेंगे, code जो भी होगा, यहाँ पर लिखेंगे, तो यहाँ पर basically हम कर क्या रहे है, हम XML object जो हमने create किया, XML HTTP request का जो मैंने object बनाया, वो इसके अंदर store है, अब मैंने क्या किया, simply एक open method को call कर दिया, और यह open method है किसका, इसी XML HTTP request object का method है, open method, send method, दोनों उसी का method है, तो मैंने call किया और मैंने initialize कर दिया, एक method type, मतलब किस type का request करन चाहते हैं, और क्या चीज के लिए request करना चाहते हैं, ठीक है, लेकिन यह work नहीं करेगा, जब तक कि आप send method को call नहीं करते, तो आपको send method को call करना ही होगा, अगर आप send method को call नहीं करेंगे, तो यह work नहीं करने वाला है, ठीक है न, ओके, तो अब हमें एक चीज और करना मैं आपको बताता हूँ जब आप request send करेंगे तो request तो जाएगा सीधा server में ऐसे सोचिए request आपने send किया server में गया server में आपकी file यह वाली file run की अब जब यह वाली file run करेगी तो मुझे यहाँ पर code लिखना होगा तो मैंने यहाँ पर क्या करूँगा मुझे सबसे पहला चीज एक database connectivity करना तो मैंने include, include once, require, require once आप जो भी अभी call कर सकते हैं चोटा file है तो उतना issue नहीं है आपर तो मैंने यहाँ पर लिख दिया data con.php अभी data con.php तो मेरे पास है नहीं तो मैं एक simple सा file बनाऊंगा data con, data connection create करने के लिए मैंने यहाँ पर एक file बनाया data con.php अब मैं data con.php के एक line का सिर्फ code लिखूँगा ज्यादा है यहीं सिर्फ एक line का तो यहाँ पर मैं simply लिखूँगा dollar con equals to mysqli connect connect को मैंने call किया और मैं इसके अंदर pass कर दूँगा local host okay मेरा जो port number है मतब जहाँ पर मेरा mysql run कर रहा है जिस port पर वो 3308 है और root user id क्या है root password कुछ नहीं है और किस database को मैं target करना चाहता हूँ dummy to initially मैंने आपको दिखाया था यह मेरा connection create हो गया और यहाँ पर आप लिख सकते हैं कि अगर आपका connection में कुछ भी issue हुआ तो यहाँ पर एक error आजाना चाहिए तो मैंने error in connectivity error in database connection dot mysql i error okay और इसके अंदर आप pass कर देंगे कोई भी error हुआ यानि कि आप जब database को access कर रहे हैं महाँ पर कुछ table का कुछ भी problem हुआ table का column में आपने कुछ गलती किया या कोई query में गलती किया तो आपको एक error मिल जाएगा ठीक है चलिए यह done होगे इसको मैं बंद करता हूँ यहाँ पर मैंने data con.php को include कर ले अब मुझे क्या करना होगा अब मुझे फाइल records fetch करने होगे fetching record f-e-t-c-h-i-n-g fetching details from input component c-o-m-p-o-n-e-n-t components ओके अब यह input components कौन से है वाई अब यह input component है मेरे यह दोनो text और password अब यह text और जो password इसका id देख लिजाए user id है और यह password id है user id and password okay तो देखिए जब मैं send कर रहा हूँ ना तो मुझे कुछ data भी साथ में send करना है तो हम अराम से get method जो होता है ना उसके through भी हम data send कर सकते हैं कैसे send करेंगे data तो मैं यहाँ पर एक data create कर रहा हूँ data equals to up क्या data होगा मेरे पास मुझे इसका जो भी detail है id का मतलब अगर जो भी मैं इसके अंदर value डालूँगा जो भी value डालूँगा मुझे वह चाहिए तो वह मुझे कैसे मिलेगा उसके लिए मुझे क्या करना होगा simply देखें यह बहुत ही basic सा code है तो मैं यह लिखूंगा val user id और मैं यह document वाला line यहां से copy कर रहा हूँ और यहां पर मैंने paste कर दिया और यह btn को हटा के मैं यहां पर user id डाल दे रहा हूँ ठीक है और मैं इसे पूरा copy कर रहा हूँ यह मैं क्यू कर रहा हूँ आपको मैं बता रहा हूँ वह जो boxes है na text box और password वहां से data fetch करने के लिए मैं यह कर रहा हूँ और यह user id dot value तो जो text box है उसका value मुझे मिल जाएगा और यह password का मुझे value मिल जाएगा और यह मैं यहां से change करते हूँ ठीक है good ओके अच्छा अब मैं यहां पर देखिए मैंने यह object को initialize किया किस से get से और resource मतलब कौन सा मुझे source चाहिए server में और फिर मैंने उसको send कर दिया send करने के बाद जो response आयागा मुझे उस response को तो handle करना पड़ेगा तो मैंने यहां पर लिख दिया on ready state change on ready state change में हमने एक function initialize कर दीए यह on ready state change क्या है property है किस की property है xmlhttp request object की property है और xmlhttp request को कौन refer कर रहा है xml object refer कर रहा है इसलिए हम उसके property को access कर पा रहा है xml object dot करके ठीक है और इसके अंदर हम क्या initialize कर रहा है एक function initialize कर रहा है इसका मतलब क्या हो इसका मतलब यह हुआ कि जो on ready state change है server से जब भी response आएगा किसी भी तरह का response आएगा तो यह function जो है यह call हो जाएगा invoke हो जाएगा यानि कि यह तब तक run नहीं करेगा जब तक server से कोई response नहीं आएगा है ना तो response की कई types होते हैं ओके तो मैं सारे types में तो भी नहीं जा सकता तो फिलाल में जो दो basic type है जो अभी यहां पर लगेंगे वो है आपका status status अगर आपका 200 है 200 मतलब ok server से status आता है ok का अगर everything is correct at server side and xml object.ready state ready state अगर आपका 4 है total 5 ready state होते हैं 0 1 2 3 4 4 का मतलब है कि everything is done आप google कर सकते हैं कि अगर ready state 4 इसका मतलब क्या है कि server में जो भी चीज़े हैं वो properly हो चुकी है अब server ने एक response दे दिया browser को तो यह code मैंने इसलिए लिखा कि अगर proper एक execution check login में अगर हो गया कोई गलती नहीं हुई तो यह code मेरा run करेगा और इसके अंदर हम जो भी चीज़ लिखेंगे वो execute कर जाएगा हां तो यह कैसे होगा मैं यहाँ पर alert में लिख रहा हूं xml object.response text यह response text क्या है यह property है server से जो भी response आएगा ना जो भी आप response send करेंगे वो इसी के अंदर store होता है तो मैं यहाँ से एक response देखे भेज रहा हूं dummy response भेज रहा हूं I am server okay देख लेता हूं कि यह work कर रहा है कि नहीं मैंने कहाँ display किया है simply alert कर दिया वहने उसको okay चलिए मैं देखता हूं यहाँ पर हमने तो कुछ लिखा ही नहीं है okay चलिए मैं यहाँ पर click कर रहा हूं कुछ data डालके चलिए data डाल देता हूं मैं यहाँ पर कुछ random data तो यह दिखिए यहाँ पर server से एक response आया I am server मतलब सब ठीक है okay तो अब मैं एक काम करूंगा अब मैं इसे हटा दे रहा हूं यहाँ तक तो मेरा सब कुछ सही है अब मुझे चाहिए क्या मुझे data sync करना है server में server में मैं अब data कैसे sync करूंगा तो उसके लिए दिखे हम parameter इक पनाएंग parameter create कर रहा हम यहाँ पे URL का parameter कैसा होता है फिर amp उसके बाद मुझे क्या चाहिए password तो मैंने आप लिख दिया password equals to and then plus आपका password होगया done अब यह जो data है न मैं इसके साथ combine कर देता हूं यहाँ पे मैं लिख दूंगा question mark file के बाद question mark plus data इसके बाद आप comma देके true और false दोनों से दे सकते हैं तो optional है देना वो by default row ही रहेगा यहाँ पे तो यह अब यह data जो है अब क्या है जब मैंने xml object.open किया तो मैंने xml object को initialize get method से कि मुझे get method का use करना है और यह मुझे server में भेजना है यह file का यह file मुझे चाहिए इस file को मुझे actually में server में target करना है और साथ में यह data है और send से क्या हो रहा है वो particular request जो है वो send हो रहा है और यह क्या है यह तब run करेगा जब server से कोई response आएगा तो चलिए अब हम check login में आ जाते हैं और इसको हम हटाते रहे और यहां पर मैं cross check कर रहा हूं कि dollar user id जो है वो मुझे मिला कि नहीं तो मैंने यहां पर लिख दिया user id let me just send this data back to browser user id okay एक बर मैं देखता हूं कि यह काम कर रहा है कि नहीं और मैं यहां पर simply alert को call करूंगा और यहां पर मैं लिखूंगा xml object.response text चलिए मैं यहां से कुछ रजनीश यह देखिए रजनीश आ रहा है मतलब everything is fine तो आईए आ जाता हूं इससे मैं अभी के लिए हटा दे रहा हूं अच्छा तो मैं एक चीज और बता रहा हूं अगर माल लीजे मुझे यहां पर target करना होगा तो यह division है इसके अंदर target करना होगा कैसे करेंगे तो देखिए ताकि बात में जब मैं लिखूंगा तो मुझे समझाना नहीं पड़ेगा आप easily grab करनेंगे तो इसके लिए मुझे यहां पर लिखना होगा message बहुत ही simple सा एक code है style नहीं inner text या inner HTML भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं और यहां पर मैं लिखूंगा xml object.response text clear चलिए अब मैं एक बार आपको दिखाता हूं यह कैसे काम कर रहा है अब मैं यहां पर नाम डालूँगा Rajneesh आप देख रहे हैं यहां पर यह Rajneesh आ गया ठीक है तो फिलाल आप लोग यह समझ में आ गया होगा यह आगे हम लोग इस्तेमाल करेंगे तो मैं इसको अटा दे रहा हूं अब मैं आता हूं चेक login के अंदर मुझे user id मिल गया अब मुझे क्या चाहिए मुझे चाहिए password यह चलिए मैंने password लिया dollar get इसको थोड़ा आप लोग encryption कर दीजेगा इसका मैं तो अभी simple way में बता रहा हूं आपको user id password मिल गया मुझे अब मैं query लिखूंगा dollar query query में मैं लिखूंगा my sql i अच्छा मैं query बना देता हूं मैं query बनाओंगा query क्या होगा मेरा select all from select all from क्या करना मुझे किस table से निकालना login table से where user id user id user id user id equals to अच्छा बाहर में single quote है ना तो अंदर में double quotes दीजेगा फिर double quotes के अंदर वापस single quote then dot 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 के अंदर में लिख दीजेगा dollar user id simple अब क्या चाहिए मुझे and pass pass लिखाता मैंने वहाँ पे बाहर में double quotes है single quote है तो अंदर में double quotes मतलब इसका concept क्या अगर आप बाहर में single quote रखते ना तो अंदर में double quotes रखेंगे फिर उसके अंदर single quote then उसके अंदर double quote यह concept चलता है ठीक है तो मैं यहाँ पर dot लगा कर dollar दे देता हूँ यहाँ पर और यह मेरा password हो गया done मैंने query बना दिया run कराना होगा na query को तो मैंने apply mysql i mysql i और मैं इसको run करा रहा हूँ query को और इसके अंदर query में जो सबसे पहला चीज pass करते हैं वह connection object और दूसरा आप जो query लिखे हैं उसको आप pass कर दीजे इससे क्या होगा मुझे एक result मिलेगा एक output मिलेगा तो मैं उस output को result करके एक variable में store कर दूँगा अब भी मैं चेक करूँगा कि क्या उसके अंदर कोई data है भी की नहीं तो मैं mysql i mysql i number of rows मैं चेक करूँगा कि number of rows कितना आया अगर number of rows greater than zero है इसका मतलब क्या है कि सब सही है मतलब वो id और password valid है मैच कर गया अगर नहीं तो हम यहाँ पर एक message कर देंगे errors in credentials c-r-e-d-e-n-t-i-a-l-s error in your credentials ठीक है आपको भी message यहाँ पर डाल सकते हैं अगर correct हुआ तब क्या करेंगे हम यहाँ पर एक message डाल देते हैं echo login successful चली पहले हम यही लिखते हैं उसके बाद मैं यहाँ page लगा दूँगा login successful ठीक है done okay सारी चीज़े यहाँ पर सही जा रही है भी चली चेक करते हैं तो मैं यहाँ पर id डालता हूँ और मैं यहाँ पर गलत password डालता हूँ पहले तो errors credential दिखा रहा है ठीक है अब मैं यहाँ पर correct id डालता हूँ और password one login successful but मुझे ऐसा नहीं चाहिए मुझे दब login successful होगा तो हम एक दूसरे page में redirect कर जाएंगे तो मैं यहाँ पर एक ऐसी dummy page बनाता हूँ another page dot php simple से यहाँ पर code लिख देंगे और यहाँ पर मैं लिख दे रहा हूँ h1 user id user id user id क्या होगा यहाँ पर हम simple से डिख सकते है user id php कम यहाँ पर एक छोटा सा code डाल देंगे यह देखे php echo कर देंगे पर echo क्या करें हमारे पास तो कुछ है भी नहीं तो फिलाल मैं इसको भी छोड़ दे रहा हूँ यहाँ पर ऐसे comment out कर दे रहा हूँ तो देखिए आपको मैं एक चीज दिखा रहा हूँ आपको एक method को call करना होगा और उस method का नाम है session start तो session start basically करता क्या है यह एक object create करता है session session create करता है session object और जिसको refer करता है एक global array इसका नाम है dollar session ठीक है ना तो अब इस method के वीज़ से जो object create हुआ है आप वहाँ पर कोई भी data डाल सकते हो कैसे डालोगे आप तो देखिए सबसे पहला काम मैं यहाँ पर इसको हटा दे रहा हूँ okay तो simply क्या करूँगा मैं मैं लिकूँगा dollar session और मैं यहाँ पर user session के अंदर मैंने एक variable बनाया user id मतलब मैं उस object के अंदर जो मैं session object है उसको मैं इस dollar session के through access कर रहा हूँ और उसके अंदर मैंने एक variable बनाया user id और उसके अंदर मैं एक value डाल दूँगा क्या डाल दूँगा dollar user id हो गया done अब यहाँ से मैं क्या करूँगा एक दूसरे page पे send कर दूँगा दूसरे page पे तो दूसरे page पे नस send करके मैं simply क्या करूँगा यहाँ से एक message आल दूँगा simple login अब यह जो login है वो definitely मेरा इधर आएगा इस जगह पे मैं यहाँ पर एक condition लगाँगा कि if if xml object dot response text equals to equals to login अगर response text login आया तब क्या होगा और else यह जो भी है यहाँ पर जो run कर जाएगा ठीक है तो अब यहाँ पर हम क्या करेंगे simply window window क्या है एक global object है उसके help से हम उसकी property को access करेंगे उस property का नाम है location location के अंदर हम initialize कर देंगे एक url initialize कर देंगे और उस url का नाम है another another page.php ठीक है अब यहाँ पर चाहे तो parameter भी send कर सकते हैं बट मैं यहाँ पर कोई parameter नहीं send कर रहा हूँ क्योंकि उस session variable को यहाँ पर हम access कर सकते हैं क्योंकि वो global है उसे हम कहीं पर भी access कर सकते हैं तो मैंने उसे access करने के लिए आपको session start method को call करना पड़ेगा नहीं तो आप उसे access नहीं कर पाएंगे इस page के अंदर अब मैं यहाँ पर क्या लिखूंगा simply dollar session sorry session और उसके अंदर में डाल दूँगा आपका user id done okay तो यहाँ पर और एक चीज़ और मैं लिखूंगा कि यह अगर वाबस कोई ठीक है मैं इसको ऐसे रहने देता हूं अब मैं यहाँ पर देखिए a and one डालता हूं तो यह देख रहा है user id a हो गया clear अब मैं अगर back जाओं तो मुझे फिर से यह page मिल जा रहा है पर यह नहीं होना चाहिए मैं back जाओं तो वापस यहीं redirect कर जाओं तो यह हम कर सकते हैं simply यह जो another page sorry login page है मैं क्या करूंगा एक php का छोटा सा script डाल दूँगा और इसके अंदर मैं call करूंगा session start ठीक है और यहाँ पर मैं लिखूंगा आपका if is set अगर मेरा dollar session set है और वो भी this thing user id तो क्या होगा न यह login यह जो नीचे का content है यह सब आएगा ही नहीं क्योंकि वह तो already login है तो हम क्या करेंगे उसको वापस यह जो आप देख रहे हो यह वाला line यह window.location मैं इसको call कर दोँगा अब इसको call में यहाँ पर directly नहीं कर सकता क्योंकि यह PHP वाला part है न तो मुझे यहाँ पर लिखना पड़ेगा echo single quote के अंदर script okay script open and script close अब अंदर में क्या लिख दीजेगा यह अब देखिए यह single quote है इसको डबल बना दीजे क्योंकि बाहर में single quote है done मेरा काम हो गया अब मैं अगर जाकर back करूँ मैं इसको refresh करूँ तो देखिए अनदर page में redirect हो गया देखिए मैं login page पे click किया login page अब भी नहीं हो रहा है open अब मैं इसे एक बार क्या करता हूँ रिक्वेस्ट करता हूँ आपका क्या था login.php अब देखिए अब मैं यहाँ पे a फिर ऐसे रॉंग password डाल रहा हूँ अब a रहने देता हूँ फिर मैं यहाँ बन डाल रहा हूँ user id a मैं इसको back कर रहा हूँ तो देखिए वापस वही दिखा रहा है ठीक है डन ओके तो आज की इस lecture में इतना ही और हम लोग आगे जो करेंगे वह है आपका post कैसे काम करता है उसके बारे में बताऊंगा तो मुझे बताएगा आप लोगों को कि यह कैसा मेरा lecture लगा अगर अच्छा लगा तो आप लोग चैनल को मेरे सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक शेयर करें ताकि दूसरों को भी help मिल सके और मेरे चैनल को आप लोगों के support की सक्त जरूरत है क्योंकि यह grow नहीं कर रहा है और आप लोग support नहीं करेंगे तो फिर मेरा जो work है करने का चंता जो है वो दीरे दीरे कम हो जाए इसके इस lecture में इतना ही मिलते है next lecture में किसी next topic के साथ तक तक के लिए सबस्क्राइ़ करहा है